हेलो फ्रेंज विल्कम टू माई चैनल तो फ्रेंज आज पहली बार मैं हिंदी में ब्लॉग बना रही हूँ और आज से मैं हिंदी में यहां पे ब्लॉग दूँगी इस चैनल पे और दिख रहे हो कि बाहर में बहुत बारी सोड़ी है और यहां पे देखो लाइट अन करके र तो आंदर चलते है तो फ्रेंज देखो मैं यहाँ पे एक पाम्किन लेकर बैट गई हूं पामकिन को देखकर आपको समझ में आ रहे है ना यह आठीफिस्याल स्टेट में रहेती हूं और इहां पर इस टाइम पर हैलोइन शीजन् सिल रहा है तो मैंने सोचा, की एक जैकु और्जिनल पामकिन नहीं मिला तो मैं यह आटिफेशियल मिला तो लेकर चले आए तो आज हम बनाएंगे जाक ओ लेंटर तो आप देखेंगे कैसे मैं बनाती हूँ तो आप लोग देखते रहें ना तो इहां पे मैं पामकिन और दो नाइफ एक पेन लेकर वैड़ गए हूँ अब मैं समझ में नहीं आ रहा है कि मैं नीचे काट करूं या उपर काट करूं तो मैं नीचे नहीं उपर ही काट करूंगी क्योंकि मुझे यह कोई और काम पे लग जाएगा मुझे जैसे के इंक के अंदर मिट्टी भर के प्लैन भी लगा सकती हूँ या फ्लावर भास की जैसा भी यूज कर सकती हूँ तो बाद में जो भी करूं तो इसलिए मैं उपर को ही काट कर लोंगी इसके बाद मैं पामकिन के उपर नोज आइज लिप्स ड्रॉ कर लेती हू उसके बाद मैं नाइप की हिल्प से कट कर लोंगी तो फ्रेंड्स ये हलोओं का मतलब क्या है और ये क्यू View माना जाता है मैं थोड़ा डिटेल में बोल देती हूँ तो जो हलोओं का हलो है इसका मतलब है holy saint यानि के पवित्र सन्यासी और इंका मतलब है eve यानि के अगले द को सेंट डे माना जाता है और इसके अगले इविनिंग में यानि के 31 ओक्टोबर में हालोईन सेलिब्रेट होता है बेसिकली अंसींट आयरलेंड लोगों ने 31 ओक्टोबर और 1 नौवेंबर को जीवन और मृत्तु का संजग स्थल मांगते थे इसलिए तब से बाच्चों ने गोड साजना सुरू कर दिया और कोई कोई डेविल भी साजना सुरू कर दिया और इस फेस्टिवल अमेरिका में पपुलार हुआ 1900 सेंचूरी में आईरिस इमिग्रेन के द्वारा और आज के डेट में पूरा अक्टोबर मांद में USA में हैलोईन रिलेटेट बहुत सारा इवेंड होता है इस टाइम पे वच्चे लोग ने जो घोस्ट का ड्रेस पहनते हैं मास्क लगाते हैं और इस हैलोईन का एक बहुती अट्राक्टिव एक्टिविटी है पामकिन को लेकर जैक ओ लेंटन बनाना तो इसलिए मैं भी एक अज जैकोलेंटन बना रही हूँ और ये मैं पहली बार बना रही हूँ और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है ये बनाते हुए तो मैं बहुती एक्साइटीड हूँ ये कैसा होगा मेरे हाथों में तो सो ओही देखते हैं चलो बनाते हैं तो फ्रेंट्स अब देख सकते हैं कि ये अल्मोस्ट डान हो गया और मैं आइस नोस भी बना लिया और माउथ बनाने में मुझे बहुती टाइम लगा थोड़ा बहुत टाइम लग गया क्यूंकि माउथ का जो टीथ मुझे बनाना था क्यूंकि स्पोकी लूग लगने के लिए घूस्ट जैसा दिखने के लिए ये टीथ अच्छा लगता है तो फिर चलो फ्रेंट्स इसका फाइनल लूग देखते हैं और मैं यहां पर एक कंडल जला के पामकीन के अंदर रग देती हूं देखो एक ही कंडल रग दिए हूं मैं ओ माई गॉड यह तो बहुती स्पोकी टाइप के लग रहा है मुझे तो लगता है कि घोस्ट लग रहा है तो देखो यह मैं रात में लाइट आफ करके दिखा रह हूं तो फेंड्स मैं इसको लेकर बाहर जा रही हूं मेरे पैटियो जो बैलकोनी है उहां पर तो उहां पर मैं इसको रग दूंगी पूरा रात होई पर रहेगा तो मैं पामकीन को एक छेयर के उपर रख दिया है नीचे नहीं रखा और फ्रेंड्स मुझे जरूर कमेंट करके बताना कि यह जैको लेंटरन कैसा बना और मैं यह फास्ट टाइम बनाया है बहुती प्यार से और मेहनत से बनाया है तो आप लोग जरूर कमेंट करके बताना यह कैसा हुआ है और अच्छा लगे तो एक लाइक कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना आज के लिए टाटा बाई बाई मिलती हूँ और एक वीडियो लेकर